नमस्कार मैं हूँ आपके साथ प्राची पारश्यर और आप देख रहे हैं एबीपी गंगा आज बात होगी उस समझदारी की जिसकी उमीद कम से कम चर्चित चेहरों से तो की ही जा सकती है और शायद इसमें कहीं न कहीं बॉलिवोर्ड सिंगर कनीका कपूर से चूक हुई है यही वज़े है कि अब उनकी मुश्किलें बढ़ती जा रही है लंबे वक्त से क्वारिंटीन हुई कनीका कपूर के एक इंस्टा पोस्ट में आई सफाई ने उन पर सवाल खड़े करती है उल्टा चोर गोतवाल गुडाटे यह कहावत आज बिल्कुल ही सटिक बैठती है पॉलिवोर्ड की बेवी डॉल कनीका कपूर बाद वजह है कनीका कपूर का वो खुलासा जो सोशल मीडिया के जरीए किया गया है यही वजह है कि अब करोना गर्ल के नाम से पहचान बना चुकी कनीका कपूर में मुश्किने बढ़ गई हैं अब करोना गर्ल कनीका कपूर ने जिस तरह राजधानी में दैशत पहला जैसे जैसे उन्होंने प्रशासन की मुश्किलें बढ़ा हैं यह किसी से च्छी पाने सिंगर कनीका कपूर ने खुद कुछ नहीं किया कुरोना संक्रमन से छुटकारा पाने के बाद भी चुपी साधी रखी लेकिन जब चुपी तोड़ी तो उसमें सबक के वज़ाए सीना जोरी दिखाई थी कुरोना से जंग जीतने के बाद प्रशासन को ही कट घरे में खड़ा करने वाली कनीका कपूर को अब सच का सामना करना ही पड़े अब सच और जूटका खुलासा भी होगा एरपोर्ट पर जाचना होने का जो इलजाम कनीका ने प्रशासन पर लगाया है उसका जवाब भी देना ही होगा लंदन से लोटने के बाद कनीका कपूर ने खुद को सिल्फ आइसोलेशन में नहीं रखा और लखनों में कई पार्टियों में शामिल होती रही और जब कनीका को कॉरंटीन किया गया तो जाच के दौरान वो कोरोना वाइरस से संक्रम पाई गए कई बार कोरोना की रिपोर्ट पॉस्टिव आने के बाद उन्होंने एक लंबी चंग लड़ी थी इस खतरनाथ वाइरस के खलाफ लंबी लड़ाई के बाद जीत भी मिली कनीका कपूर ने अब अपने उपर लगे तमाम आरोपों पर सफाई दिये हैं तो घरेली उड़ानों में उस वक्त हो रही स्क्रीनिंग पर भी सवाल खड़े किये हैं इस से पर दो से तीन दिन के अंदर में इस नोटिस के जरिये ही कनीका कपूर दो तीन दिन में अपना बयान सरोजी ने अगर थाने में दर्ज कराने जाएंगे और इस तरीके से अगर कहा जाए कि कनिका कपूर जो सचाई होगी वो सामने आएगी कनिका कपूर पहली बार सामने आकर बताएंगी कि जब लंदन से मुंबई आई तो और मुंबई से जब लखनव आई तो किन-किन लोगों से मिली और आखिर जो उनके उपर एफायार पेश पर अपनी सफाई भी दी है कि जब 10 मार्च को जब लंदन से मुंबई पहुंची तो वहाँ पर स्क्रीनिंग की गई लेकिन होम कॉरेंटाइन का नोटेस एडवाइजरी 18 मार्च को जारी की गई लिहाजा उन्होंने खुद को होम कॉरेंटाइन नहीं किया 11 मार्च क बीट में वो यहाँ पर अपने करीबी दोस्तों के घर पर आयुजित पाइटी में शामिल होती है और जब उनको खुद ही अपने अंदर कोरोना के लक्षन दिखाई पड़ते हैं तो उन्होंने खुद ही टेस्ट करवाया और होस्पिटलाइज हुई यह का निका कपूर न मिलने के लिए अगले दिन 11 मार्च को लखनौ की आत्रा की घरेलू उडानों के लिए कोई स्क्रीनिंग विवस्था नहीं थी 14 और 15 मार्च को मैं एक दोस्त के लंच और दिनर में शामिल हुई मैंने किसी पार्टी की मेजबानी नहीं की और मेरी सेहत बिलकुल सामान्य थी लखनों में कोरोना के नाम पर पहली अफ्रात तफ्री में चाने वाली संगर कनिका कपूर को अब कानुनी पिरिक्रिया से गुजरना होगा सिंगर कनिका कपूर पर सोर्यजुनेगर थाने में FRR दर्ज है और आज लखनो पुलिस ने कनिका को बयान दर्ज कराने का नोटिस दे दिया है पुलिस के द्वारा दिये गए इस नोटिस में 30 अपरेल तक का वक्त दिया गया है इस बयान के साथ वो सच्चाई सामने आएगी कि आखिर लखना हुआ कर कनिका कपूर ने कोरोना संक्रमित होने के बावजूद इस तर्थी को छुपाया या नहीं और अपने किन-किन दोस्तों के साथ वो मिली और मुंबई एयरपोर्ट पर जब वो लंदन से लोटी तो उनकी स्क्रीनिंग की गई ये बात खुद कनिका कपूर ने अपने इंस्साग्राम पेश पर लिखी कनिका कपूर को अब सरोजनी नगर पुलिस ने नोटीस भेजा है उनसे बयान को लेकर जवाब देने को कहा गया है सरोजनी नगर थाने में कनिका कपूर के खिलाफ एफायार दर्ज है लखनव पुलिस की ओर से जारी किया गए नोटीस में उन्हें दो से तीन दिन का वक्त दिया गया है अब अगर चाहें तो अभी भी ले सकते हैं को प्रॉब्लम नहीं है हमाई तरफ से हमारे अमें सब लीगल नोटीस जो है नोटीस सर्व करने को बादी है नहीं बता दीचे किते बज़े आएंगे त्यार रहेंगे आपके तो आज आप सिरफ नोटीस देने आये हैं ऐसी भीजवा देते हैं यहां पर तैकार में नातक होता है कनिका कपूर अब कानूनी सलाह के बाद ही नोटीस का जवाब देंगे लेकिन इन सब के बीच कई सवाल है जो सब के मन में उठ रहे हैं जिस वक्त कनिका लखनों आई उस वक्त पूरे देश में कुरोना की दहशत थी करीना कपूर इतनी पढ़ी लिखी हैं फिर भी क्या उन्होंने इस संकट में लापरवाही बर दी मान भी लीजिये की चेकिंग नहीं हुई थी तो क्या अपनी तरफ से कनिका ने कोई कदम क्यों नहीं उठाया सेलिब्रिटी होने के नाते खुद की जाच करवानी ठीक क्यों नहीं समझी एरपोर्ट पर स्क्रीनिंग ना होने की जानकारी किसी को क्यों नहीं थी आपको बता दें कि कनिका कपूर पर लखनाओ के सियमों की ओर से एकेडमिक एक्ट समेत कई धारों में केस नच करवाया गया था दर्ज F.I.R. में कनिका कपूर पर कोरोना संक्रमन होने की सूचना नहीं देने कारोप लगाया था कनिका कपूर 10 मार्च को यूके से मुंबई आई थी और 11 मार्च को वो अपने माता पिता के पास लखनो पहुंची थी जहां उन्होंने अपने खरीबियों के साथ पार्टी की थी हलाकि बाद में संक्रमन की शपेट में आने के बाद उन्हें SGPGI में भर्ती किया गया था जहां से डिस्चार्ज होने के बाद अब कनिका कपूर होम क्वारंटीन में है शिकन्जा कानूनी कसा गया तो अब कनिका कपूर को जवाब भी कानूनी परिक्रिया के तहट ही देने होंगे लेहाजा 30 अपरेल तक का वक्त कनिका कपूर को दिया गया है कि आखिर इस पूरे मामले की सच्चाई क्या है कानिका कपूर से जुड़ी एक एहम अपडेट ये भी है कि उन्होंने अपना ब्लड सेंपल दिया है और अगर टेस्ट रिपोर्ट सही हुई तो उनका प्लाजमा कोरोना संक्रमित मरीजों के इलाज के लिए लिया जा सकता है यहाँ एक बार फिर आपको वो बात्चेश सुनवाते हैं जब कनिका कपूर के घर पर पुलिस नोटिस देने के लिए पहुँचे थे कि तिन दिन का टाइम आपको इसलिए रहे हैं किसी से कुछ शला लेना चाहिए तो बात नहीं है अब यून थीजिए ले लिए सर ठीक है आप अबने सला ले लिए सब तो कोई बात नहीं है हमें आप जो है दो दिन बाफ तीन दिन बाफ दे दीजिए अगा अगर चाहें तो अभी भी ले सकते कोई प्रॉब्लम नहीं है हमाई तरफ से हमाई हमें सब लीगल नोटिस जो हां नोटिस सर्फ करने बाद ही हम लेंगी फर्वल्टी हैंगी पहले स्टेट्मेंट लेंगा आपको टाइंगी आपको इसके रिसीब करने कि अग्यार बजी तो आज आप सिर्फ नोटिस देने आएं ऐसी भीजवा देते हैं यहां पर पेकाव में नाटक होता है फिर अपमाई थैलीनी है सर मजा को डाकी रखा हुआ है हमारे देश का आम लोग का जिन्होंने कुछ किया उनको पकड़ी जाके हमारे क्यों पीछे पड़े हैं कुछ यह अपने हैं मेडिया कुछ आप लॉक्डाउन 2.0 खत्म होने में अब ज्यादा वक्त नहीं है इतने दिन बीतने के बाद भी लॉक्डाउन के दुश्मनों को सोशल डिस्टेंसिंग नहीं समझाई या फिर ये भी कह सकते हैं कि उन्हें समझाया जा नहीं सका जगा जगा सोशल डिस्टेंसिंग की धज्या उड़ाई जा रही है लॉक्डाउन का उलंगन हो रहा है मास्क की एहमियत को भी दरकिनार कि परिया जा रहा है तो सवाल वही कि क्या इन लोगों को कोरोना से डर नहीं लगता लॉक्डाउन के इन दुश्मनों बाद दुनिया में कोरोना महमारी की तबाही का मंदर भी इन नासमझों को समझाने के लिए काफी नहीं है देश में बरता मौत का आख्डा भी इनकी आखों पर बंधी पट्टी नहीं खोल पा रहा है लॉक्डाउन को खत्म होने में महज चंद दिन बचे हैं लेकिन उसकी गंभीरता को लॉक्डाउन के दुश्मन समझना ही नहीं चाहते हैं मेरट में सोशल डिस्टेंसिंग की धच्जियां मेरट में सोशल डिस्टेंसिंग और लॉक्डाउन का उलंगाज अकसर देखने को मिल रहा है और ABP गंगा आपको लगातार ये तस्वीरें दिखा भी रहा है तस्वीरें मेरट के कचेहरी पुलकी हैं जहां लगातार सोशल डिस्टेंसिंग की धज़्जियां चम कर उड़ाई जा रही है। रोज की तरह यहां भीड़ भार देखने को मिल रही है। जो दावत हैं कोरोना से खतरनाक वाइरस के लिए। एवीपी गंगा आज मेरट के कचेहरी पुल के पास पहुचा है जहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से लोग सोशल डिस्टेंसिंग और लॉगडाउन का उलंगन करते हुए दिख रहे हैं। दुकानों पे आप देखिए कि किस तरीके से भीड़ लगी हुई है एक फिटकी भी जगे नहीं छोड़ रखी उन्होंने एक दूसरे के बगल खड़े होने में। तो कहीं न कहीं जो सोशल डिस्टेंसिंग है जिसका अनुपालन करने के लिए प्रशासान सरकार डबलुएचो लगातार गुजारिस कर रही है लोगों से लेकिन मेरट में ये तस्वीरे देखने को नहीं मिल रही हैं। यही वज़य है कि इन तस्वीरों को देख करके मुख मंत्री ने खुच चिंता जताई और यहां पर सीनियर आईयस अधिकारी को नोडल अधिकारी बना कर भेजा ताकि ये तस्वीरे बाहराना बंद हो और यहां पर सोशल डिस्टेंसिंग और लॉगडाउन का सत प्रतिसत पालन हो यहां लोग दुकानों में एक दूसरे से सटे उए खड़े दिखे सटकों और दुकानों पर भीड़ दिखी जबकि सरकार प्रशासन और डबलू एचो लगातार अपील कर रहा है कि लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें बहुत जरूरी हो तभी घरों से निक रही है और एक के बाद एक जगे से ऐसी तस्वीरे देखने को मिल रही है जहां पर सोशल डिस्टेंसिंग और लॉक डाउन की धजियां खुले आम उड़ रही है ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर का मुख्यमंद्री की बार बार घुजारिस के बावजूद भी लोग क्यो हर्दोई में पैसे निकालने की भीड बैंक के बाहर मौजूद इस भीड को देखिये देखकर कोई नहीं कह सकता कि पूरे देश में लॉक डाउन है और तो और उस लॉक डाउन के बारे में हर्दोई के लोगों को जरा भी कुछ पता है भीड तो भीड है साहब लेकिन क्या बैंक के अंदर बैढ़े पढ़े लिखे अधिकारियों और करमचारियों को भी सोशल डिस्टेंसिंग का पता नहीं है साहब तो इसी गमरे में एक एक करके लोगों को बुला रहे है लेकिन बाहर कोरोना का खतुरा कितना बढ़ रहा है इससे उन्हें कोई मतलब नहीं है हर्दोई के जिले के कई गाउं में हालात यही है काउं से लेकर कजबे तक बैंकों पर हर दिन फेड़ लग रही है और सोशल डिस्टेंसिंग की धजियां उड़ा रही है ना तो बैंक अधिकारियों को इस बात की चिंता है और नहीं प्रशास्तिक अधिकारी को एक दम लखिमपुर खिरी में कोरोना पार्टी कहना गलत नहीं होगा खुले आम सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाती ये तस्वीरें मैगल गंज की हैं जहां ऐसो सहब अपने सामने सामाजिक दूरी यानि सोशल डिस्टेंसिंग को भूल बैटे सैकड़ों को निर्देश दे रहे हैं लेकिन ओचित दूरी का मतलब नहीं समझा पा रहे हैं कानपुर में लॉकडाउन के दुश्मनों को सिखाया सबग कानपुर में लगतार कोरोना बमफट रहे हैं कोरोना संखमित मरीजों का अक्ला लगातार बढ़ता ही जा रहा है, प्रशासन सक्ती भी दिखा रहा है, लेकिन लॉक्डाउन के दुश्मन रोड पर निकलने से बाज नहीं आ रहे, जिस पर पुलिस भी उन्हें सबत सिखा रही है, ब्यूरो रिपोर्ट, एबीपी गंगा उस पंचायत में आरोपियों को सजा भी सुनाई गई, लेकिन उस पंचायत के बाद सीधे खबर आई पिडिता की मौत की, अब सवाल ये है कि क्या पंचायत की गुन्हेगार है उस गैंगरे पिडिता की, क्या पंचायत नहीं ली है, उसकी जान कुरोना काल में हुआ महापाप मासूम की गुनहगार पंचायद गैंग रेप पर पंचायद ने ली जान क्यालीगण में महापाप पर बैठी पंचायद उस मासूम की गुनहगार है जो कुरोना काल में दरिंदगी का शिकार हुई दादों धाना छेतर में हुई दरिंदगी पर बैठी पंचायद और पंचायद का वो फर्मान उस बेटी के लिए अन्याय साबित हुआ क्या दरिंदगी की इतनी खौफनाक दास्ताबर पाँच जूते की सजा काफी है क्या ये सजा हैवानों के होसलों को बलंद नहीं करती आरोपियों को पाँच पाँच जूते मारने की सुनाई थी सजा जरा सोचिए एक गाउं की बेटी के साथ हैवानियत होती है हैवानियत के खेल के बाद आनन्फानन में गाउं में पंचायत बैठती है पंचायत में उस मासूम को भी बुलाया चाता है जिसका सारजनिक तौर पर नाम लेना भी कानून के खिलाप है भरी पंचायत में गैंगरे पिड़ता को बुलाए गया जिस बिटिया के साथ दरिम्दगी का खेल खेला गया उसको सरयाम बुलाकर उसके जखमों को इसकदर कुरेदा गया छोटी सी सजा के बाद आरोपियों को रिहा कर दिया गया है एक चेतावनी देकर उन्हें छोड़ दिया गया पंचायत के फैसले के बाद की थी खुदकुशी पंचायत के होक्म की तामील हुई आरोपियों को सजा दी लेकिन पुलिस को कानो कान इस अदालत की जानकारी नहीं हुई और जब पता चला तब तक एक बेटी फासी के फंदे पर जूल चुकी थी और इस खौफनाग खबर के साथ ही पूरे गाउं में संसनी फैल गई गैंगरेप पिड़ता की खुदकुशी का मामला पंचायत के बेटू के फैसले के बाद गैंगरेप पिड़ता ने पासी लगा कर खुदकुशी कर ली आरोफे की पंचायत ने गैंग रेप के आरोफियों को पांच-पांच जूते मारने और गाउं में मूँ काला कर धुमाने की सजा सुनाई थी और उसका बाद पोलिस मौकर पर गई वहां से जान्स किया है जान्स को बाद पता चला है उसका लड़के के बेहन ना बताया मेरा दीनी का इसे गटना हुआ उसके साथ कुछ लड़के ने उनका साथ दुद्भियार किया है उसका बाद गाउं में कुछ लोग में पंचायत किया है पंचायत करने के बाद वह उसके बाद मेरा ना की सुछना थी अब पंचायत के खिलाब विजाँच का दम भर रही है लेकिन साहब इतनी बड़ी शूख हुई कैसे इस जनलेवा पंचायत के खबर पुलिस के कान तक क्यों नहीं पहुँची या फिर पुलिस हर बार बारदात के होने का इंतुजार करती है और अगर ऐसा है तो गुनहगार सिर्फ पंचायत नहीं है रदी अलिगर्द एबिपी गंगा